नमस्कार, मैं S K Pandey, founder and head CLC, अपने चैनल CLC Judicial में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। हमारे चैनल का उद्देश्य है जो भी स्टूडेंट्स UPSC Judicial Services APO की तैयारी कर रहे हैं वो मेंस में कैसे बेहतरीन से बेहतरीन आंसर लिख सकें, कैसे अच्छा से अच्छा स्कोर कर सकें। इस मिशन को कामयाब बनाने के लिए हम लोग अपने CLC ग्रुप में हर रोज़ एक क्वेश्चन PT, मेंस और इंटरव्यू के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट पूछते हैं। इसका बेहतरीन आंसर भी बताते और इस क्वेश्चन को पढ़ाते भी हैं। ये सभी कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज के अंतर्गत आता है। अगर आप इस फ्री सर्विसेज का लाभ उठाना चाहते हैं, मेंस में बेहतर से बेहतर स्कोर करना चाहते हैं, स्टडी मटेरियल चाहते इन क्वेश्चंस का, तो स्क्रीन पे लिखे हुए नंबरों पे फ़ोन कर अपना नाम और अपने यूनिवर्सिटी का नाम या तो फ़ोन कर बता दें या टेक्स्ट या व्हाट्सएप कर दें, आपको CLC की फ्री सर्विसेज से जोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा CLC बेहतर से बेहतर quality coaching non commercial charges पे प्रोवाइड करता है, जिसकी जानकारी आप इन स्क्रीन पर लिखे हुए नंबरों पे फ़ोन कर हासिल कर सकते हैं। तो आइए आज का क्वेश्चन हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 192, ये आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है। A B C D and E all arm with deadly weapons after forcibly entering into house of X. A drags him down and B shoots him dead. A and B absconded and trial commenced against C, D and E. The trial court convicted them under section 149 302 IPC. The judgment of trial court is, इसका correct answer good in law है। क्यों good in law correct answer है वो हम लोग इस video में, इसी video में जानेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। मेंस का क्वेश्चन पूछा गया है, discuss the common object of unlawful assembly and differentiate it with common intention. तो unlawful assembly का common object and differentiation with common intention, ये 20 मार्क्स का क्वेश्चन है। और ऊपर in the above MCQ what other section of IPC could be added, ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन है। और इंटरव्यू का question, what is difference between section 34 and section 149 IPC।
तो देखिए, जैसा कि मैं हर video में कहता, आपका इंट्रो मोस्ट वाइटल होता और ख़ासकर मैं आप सभी लॉ स्टूडेंट से अप्लाई करना चाहेंगे कि आप लोग UPSC भी लॉ ऑप्शन रखते हुए दें। अगर किसी आदमी का लॉ का बैकग्राउंड है तो वो बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर हो सकता है, ये मेरा ऐसा व्यक्तिगत विचार है। तो और लॉ में मैथ्स और फिजिक्स जैसे लॉ एक बहुत ही हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट है, प्रोवाइडेड कि अगर लॉ के लॉजिक को, रीजनिंग को, कंसेप्ट को अगर आपने अगर समझ लिया है एक बार तो आप बेहतरीन से बेहतरीन आंसर लिख सकते हैं। लॉ के रीजनिंग और कंसेप्ट को समझना ज़रूरी है। ये बहुत ही आसान काम है, इस धरती का सबसे आसान काम है लॉ के रीजनिंग और कंसेप्ट को समझना, उनके कंसेप्चुअलिटी को समझना, चूँकि ये सभी कुछ common sense के ही दायरे में आता है। वो कैसे है आप video देखते जाइए। मैं हर video पे इन सारे चीज़ों पे ये एक मेरा छोटा सा प्रयास है और आप लोगों से भी उम्मीद है कि थोड़ा आप लोग भी सहयोग करें। इस video को देखिए, इस टॉपिक को देखिए। मैं भी I am also a human being and I am also vulnerable to error. हो सकता है हमारी video में कुछ कमी रह गई हो तो I love to listen and entertain my critic also. अगर कुछ कमी रह गई है तो आप लोग फ़ोन कर या कमेंट कर मुझे ज़रूर बताएं। आने वाले video में मैं उन कमियों को दूर करने का प्रयास करूंगा। I am always a happy man to learn and improve. तो आइए, जो इंट्रो है ये मान के चलिए कि लॉ स्कोरिंग सब्जेक्ट है। मैं बहुत सारे स्टूडेंट को देखता हूँ कि वो लॉ जिनका है तो ज़्यादातर जुडिशियल सर्विसेज या APO या बाकी कंपटीशन में ही एग्जॉस्ट हो जाते हैं। UPSC वगैरह कम स्टूडेंट उधर ओरिएंटेड हो पाता है। लॉ ऑप्शंस हैं, आपको मल्टीपल चांस है, आप कई सारे कंपटीशंस दे सकते हैं। आप जुडिशरी भी ट्राई करें, UPSC भी ट्राई करें, आपका जहां भी पहले सिलेक्शन हो जाता है उसे ज्वाइन कर लें और अपनी इच्छा के अनुसार UPSC ज़रूर तैयार करें। क्योंकि एक एडमिनिस्ट्रेटर अगर लॉ को अच्छी तरह से जानता है तो एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हो सकता है। ये मेरा व्यक्तिगत विचार है। तो चलिए, अनलॉफुल असेंबली के लिए आ, हम लोग इसका इंट्रो कैसे लिखेंगे। तो देखिए, इंट्रो तो अब जो भी मेंस लिखेंगे, पीटी क्वालिफाई कर मेंस तक पहुँचे हैं तो ये एक जनरल टॉपिक है, हर कोई इसका आंसर लिखेगा। अब इसी जनरल टॉपिक में, इसी भीड़ में आपको एक बेहतरीन सा आंसर लिखना है, आपका इंट्रो बेहतरीन सा होगा। तो देखिए, common sense ये है कि mere assembly of person is not punishable, right.
और इसको थोड़ा सा इंट्रो के तौर में दो मियर असेंबली, ये मैंने एक नमूना लिख के रखा है जस्ट फॉर एग्जांपल। कोई ज़रूरी नहीं कि आप लोग भी ऐसा ही लिखें, आप लोग इसे दूसरे सेंस में दूसरे लैंग्वेज में भी और भी बेहतरीन भी लिख सकते हैं। ये जस्ट एक एग्जाम्पल के तौर पे रेडी रेफरेंसर है आपके लिए। मैं इसको पढ़ के सुनाता हूँ आपको। Though mere assembly of persons is not punishable and rather it is a fundamental right guaranteed under Article 19(1)(b of our Constitution, but if the common object of such assembly falls under any of the provision of section 141 IPC, such assembly is designated as unlawful assembly. तो इंट्रो दो तीन लाइनों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, शॉर्ट में होना चाहिए, क्योंकि इंट्रो जस्ट एक ओपनिंग है, जस्ट एक फॉर्मेलिटी है। तो अब अनलॉफुल असेंबली के बारे में पूछा गया है तो आप लिखें the provision related to unlawful assembly is given under section 141, और ये सेक्शन 141 को एज इट इज़ आपके रेडी रेफरेंसर के लिए ये पोर्शन कॉपी पेस्ट किया हुआ है as it is bare act से, और आगे भी कुछ काम के sections copy paste as it is और 149 कर दिया गया है जस्ट आपके रेडी रेफरेंसर के लिए। तो ये an assembly of 5 or more persons designated unlawful assembly if the common object first to overaway by criminal force or show of criminal force। इसको मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, पढ़ के वीडियो मैं टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता। वीडियो को शॉर्ट रखना, कंटेंट को इनरिच रखना। आप सभी लोग जानते हैं कि ये पांच में से अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है अनलॉफुल असेंबली का, डेट असेंबली का, तो अगर इनमें से कोई ऑब्जेक्ट है तो वो असेंबली अनलॉफुल असेंबली हो सकती है। एक्सप्लेनेशन दिया हुआ, an assembly which was not unlawful when it was when it is assembled may subsequently become an unlawful assembly. तो असेंबली जब असेंबल हुआ तो अनलॉफुल नहीं था। जैसे मान लीजिए कि अभी हम लोग 10 आदमी पढ़ने के लिए यहाँ बैठे हैं और पढ़ते पढ़ते अचानक से हुआ कि अरे वो सामने वाला बहुत तंग करता है, चलो उसे पीटते हैं, उसे सबक सिखाते हैं। तो use of criminal force, going to commit an offence. तो जो हम लोग पढ़ने के लिए बैठे, ये assembly this was convened and this was not unlawful, it was a lawful assembly. क्योंकि convening assembly this is our fundamental right under article 19(1)(b। So the time when this assembly was convened, it was lawful, but subsequently it became unlawful. तो उसी चीज़ को एक्सप्लेनेशन में समझाया हुआ है। 142, uh, being member of unlawful assembly. तो केवल you are member of unlawful assembly, that itself is punishable.
तो कोई ज़रूरी नहीं कि अगर आप अपने को सेपरेट नहीं करते हैं अनलॉफुल असेंबली में से और you continue to be member of unlawful assembly तो यू कमिट एन ऑफेंस। और उसी चीज़ को हाईलाइट किया हुआ, तो आप अनलॉफुल असेंबली लिखें तो 142 ज़रूर लिखें। अब आपके क्वेश्चन में किस हिसाब का क्वेश्चन है, अब 142 का रेलिवेंस है या नहीं है। आंसर राइटिंग में कंटेंट को हमेशा कोशिश करें कि मैक्सिमम वो टू द पॉइंट हो, स्पेसिफिक हो, ओरिएंटेड हो, रेलिवेंट हो, आप कंटेंट से कभी डिट्रैक्ट ना हो। These are golden rules of writing best answers. तो being member of unlawful assembly, whoever being aware of facts which render any assembly an unlawful assembly, aware of fact. अब मान लीजिए थोड़ी देर के लिए अवेयर ऑफ फैक्ट, मान लीजिए कि हम लोग 10 आदमी बैठ के यहाँ पढ़ रहे हैं, दसों ने कि ये सामने वाला बहुत बदतमीज है, आज इसका हाथ पैर तोड़ देता। तो भीड़ देख के बाई स्टैंडर्ड और पासर बाई भी आ गए वहाँ पे, देखने लगे कि हो क्या रहा है। तो जो स्पेक्टेटर्स हैं, जो पासर बाई हैं, चूंकि वो वहाँ पे प्रेजेंट हैं, तो are they also responsible, are they also guilty? No, they are not guilty. और उसी चीज़ को यहाँ लिखा बीइंग अवेयर ऑफ फैक्ट। तो जब देखिए ये की पॉइंट, ये सारी की पॉइंट होते हैं लॉ के। अगर इन की पॉइंट्स को आप मिस करेंगे तो आपका आंसर कभी भी बेहतरीन नहीं हो सकता। इन की पॉइंट्स को आपको मिस नहीं करना, इन की पॉइंट को अपने आंसर में ज़रूर हर हालत में जगह देना है। अगर इन की पॉइंट्स को आप अपने आंसर में जगह देंगे तो फिर और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपका आंसर अपने आप नेचुरली बेहतरीन होगा। तो और देखिए यही लॉजिक है इसका, बीइंग अवेयर ऑफ फैक्ट। आप खुद सोचिए कि जिस आदमी को पता ना, कोई इनोसेंट आदमी out of curiosity, out of excitement कि भैया हो क्या रहा है, वो देखने के लिए ज्वाइन करता है, विल लॉ पनिश हिम? ये जो लॉजिक है, ये रीजनिंग है। क्या इस लॉजिक, इस रीजनिंग के लिए हमें रिसर्च करने की आवश्यकता है? क्या इस लॉजिक, इस रीजनिंग के लिए हमें किताबें मोटी मोटी लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ने की आवश्यकता है कि is this part of common sense? तो लॉ जस्ट मेरा एक अपना, आई मे बी रॉन्ग, ये मेरा एक पर्सनल विजन है, law is nothing more than common sense. तो अब ऐसी चीज़ें आपको कैच करना है, ऐसी चीज़ें आप कैच करेंगे अपने आप बेहतरीन आंसर होगा। और ऐसी चीज़ें लॉजिक है इसकी। अब देखिए पनिशमेंट इसका क्या है, whoever is being may extend to 6 months being member of unlawful assembly का। अब 144 उसी का वेरिएशंस है, joining unlawful assembly arm with deadly weapon, तो उसमें पनिशमेंट 2 इयर्स विथ फाइन और विथ बोथ, और जो ऑफेंस हुआ उसका अलग से पनिशमेंट। अब सेक्शन 149, दिस इज द मेन।
Every member of an unlawful assembly guilty of offence committed in in prosecution of common object. तो हमें यहाँ दो चीज़ें समझनी है, मैं आगे डील करूँगा, केस लॉ भी साइट किया हुआ। In prosecution of common object और during prosecution of common object, ये देखने में दोनों एक जैसा लग रहा है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इसको, in prosecution of common object और दूसरा during prosecution of common object. दोनों दो अलग-अलग चीज़ें हैं और इनके डिफरेंस को हम लोगों को ज़रूर समझना है, तो हम लोग चर्चा करेंगे इस पर। तो if an offence is committed by any member of unlawful assembly, तो जैसे मान लीजिए दस आदमी हैं, ये दस आदमी है और एक आदमी ने कोई ऑफेंस कर दिया, तो in prosecution of common object, जो असेंबली का common object है, और such as the members of that assembly knew to be likely to be committed, तो जो common object का लाइकली कंसीक्वेंसेज है, तो ये देखिए है पूरे सेक्शन 149 में दो की पॉइंट है। एक in prosecution of common object, this is different than during during prosecution of common object, ये पहला पार्ट, और दूसरा part, as the members of that assembly knew to be likely to be committed in prosecution of the common object, every person who at the time of committing of that offense is a member of the same assembly is guilty of that offense. तो unlawful assembly में अगर किसी एक ने जो जुर्म किया, बाकी सिर्फ मेंबर हैं अनलॉफुल असेंबली के, उन्होंने कुछ भी नहीं किया, कोई पार्टिसिपेशन नहीं किया क्राइम में, तो एक ने जो ऑफेंस किया उतनी ही सजा बाकी सारे मेंबर्स को होगी जो लोग अनलॉफुल असेंबली के मेंबर्स हैं। और इस कारण से section 149 is more wider than section 34। Section 34 के लिए section 34 presupposes prior meeting of mind, prior concert. Section 34 में, 149 में previous meeting of mind is not necessary. तो so far as applicability is concerned, 149 is much wider than section 34। ये सब हम लोग देखेंगे। एक की पॉइंट और याद रखना, अगर दो ग्रुप फाइट कर रहे हैं आपस में तो उनका common object नहीं है।
If that is a free fight, अब यूनिवर्सिटी में दो ग्रुप में मारपीट आई हो गई आपस में अचानक ही at the spur of moment, तो since they do not have common object, therefore they do not become member of an unlawful assembly. ये सारी चीज़ें हाईलाइट करके लिखी हुई है, इसे आप नोट डाउन कर दीजिएगा। अब कुछ कमेंट्स में आते हैं। Section 149 is an exception to general principle of criminal law in the sense that a person can be convicted and sentenced only on proof of his being a member of the unlawful assembly sharing the common object, notwithstanding as to whether he had actually participated in to the commission of the crime or not. Section 149 has the following essentials. तो general principle of criminal law, जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, जिसने क्राइम किया उसे ही सज़ा मिलेगी, जिसने क्राइम नहीं किया उसको सज़ा नहीं मिलेगी। तो this is general principle of criminal law. लेकिन 149 is exception, exception into the sense कि जो लोग अनलॉफुल असेंबली के मेंबर हैं उन्होंने क्राइम भी नहीं किया फिर भी उनको सज़ा मिलेगी। तो due to this reason section 149 is considered to be an exception of the general principle of criminal law. और 149 का जो इसेंशियल्स हैं, commission of an offence by any member of an unlawful assembly, आप लॉ में अगर इसेंशियल्स इंग्रेडिएंट्स आप लिखेंगे तो that is always better. तो ऑफेंस कमिट होना चाहिए। दूसरा, such offence must have been committed in prosecution of the common object of the assembly. तीसरा, the offence must be such as member of assembly knew to be likely to be committed, वो न्यू टू बी आ गया वो डेफिनेशन में। <clears throat> और कुछ important point, there must be a nexus between common object and offence committed. Nexus होगा तभी तो in prosecution of common object offence commit हुआ। अगर नेक्सस ही नहीं होगा तो common object कुछ और हो गया और ऑफेंस कुछ और हो गया। अब मान लीजिए कि common object कुछ और है और ऑफेंस कुछ और हो गया, तो वहाँ पे 149 एप्लीकेबल नहीं होगा, वहाँ पर इंडिविजुअल लायबिलिटी बनेगी। लेकिन जो common object है उसी के हिसाब से ऑफेंस है, या common object जो है उसका लाइकली कंसीक्वेंस है ऑफेंस, तब 149 एप्लीकेबल होगा। ये दो चीज़ें ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और एक केस है यूनुस वर्सेज स्टेट का, इसमें कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि it is not necessary to prove that each and every one of the members has indulged into overt act. तो देखिए, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने उन्हीं बुनियादी चीज़ों को ही कहा है। केस लॉ में जो सेक्शन है ये आपका 149, कोई भी case law contrary to this section नहीं हो सकता, चाहे हाई कोर्ट का हो या सुप्रीम कोर्ट का हो। अगर case law contrary to this section है तो इस सेक्शन को या तो स्ट्रक डाउन या अनकॉन्स्टिट्यूशनल या जो भी करना पड़े, as long this section exist no case law can be contrary to this section. तो case law gives you explanation, interpretation and meaning of the section. इसके अलावा केस लॉ का कोई रोल नहीं है। केस लॉ इसके अलावा आपको कुछ नहीं देता। केस लॉ सिर्फ और सिर्फ जो आपका स्टैट्यूटरी प्रोविजंस है उसी को एक्सप्लेन करता, उसी को इंटरप्रेट करता, उसी का बेहतर मीनिंग और एप्लीकेशन बताता है। तो अगर आप बेयर एक्ट को, स्टैट्यूटरी प्रोविजंस को अगर आप अच्छे तरीके से समझ गए तो आप समझिए कि मोर और लेस बहुत सारे केस लॉ भी आप समझ गए। तो देखिए अब इसी केस में 149 में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, यूनुस के केस में, काफ़ी चर्चित केस है, कि कोई ज़रूरी नहीं है कि कौन से मेंबर ने क्या करा। अरे तो भैया ये तो लिखा ही हुआ है 149 में कि membership of unlawful assembly is committed, it is immaterial that which member did, कौन से मेंबर ने क्या किया, that is immaterial. It is if you are only even member of the unlawful assembly you are liable for the punishment. तो वैसे एग्ज़ाम वगैरह में केस लॉ लिखना रहता है, और चूँकि एग्ज़ाम में केस लॉ वगैरह लिखना रहता है तो केस लॉ दे दिया गया है। अगला केस है Madan Singh versus state of Bihar. इस केस में कहा कि held that mere presence in unlawful assembly cannot render a person liable unless he was actuated by common object. तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बहुत अच्छी बात कही कि mere presence is not sufficient. तो आप सोचेंगे कि सर तो अभी तक हमको पढ़ा रहे थे कि ओनली प्रेजेंस इज सफिशियंट। तो अगर mere presence is sufficient, law एक थिंकिंग सब्जेक्ट है।
आप खुद सोचिए, if mere presence is sufficient, अब दस आदमी किसी को पीट रहे हैं, मैं देखने चला गया तो मेरा भी प्रेजेंस हो गया, तो दस आदमी चूंकि पीट रहे हैं तो इसलिए अब मैं भी दोषी हो गया। तो चूंकि जो पासर्स बाई हैं, जब भी ऑफेंस होता है तो पासर्स बाई बाई स्टैंडर्ड भी वहां देखते हैं, out of excitement, out of curiosity कि अल्टीमेटली व्हाट इज हैपनिंग। तो ये बात तो ठीक है कि लिखा हुआ है कि मियर प्रेजेंस ही सफिशिएंट। जब आईपीसी ड्राफ्ट किया गया था तो उस समय जिन लोगों ने आईपीसी को बनाया, जब उन लोगों ने आईपीसी को बनाया, जस्ट वन सेकेंड कुछ, जब उन लोगों ने आईपीसी को बनाया और आईपीसी ड्राफ्ट किया गया तो at that time it was realise कि भाई ऐसा ये मियर प्रेजेंस ही सफिशिएंट। धीरे धीरे जब दिक्कतें हुई तो बात उठी कि अरे भैया जो लोग पासर बाई हैं वो अगर देखने लगे तो उनके प्रेजेंस को तो नो नो उनके, तो इसी चीज़ का एक्सप्लेनेशन आया और सुप्रीम कोर्ट ने इसी चीज़ को इस केस में क्लैरिफाई किया कि mere presence is not sufficient, that presence must correspond, that presence must be in tune with the common object, because that person is sharing the common object and therefore he is present into the unlawful assembly. Video को आगे पीछे करके ये जो लाइन मैंने बोला मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आपके समझने के लिए। Mere presence is not sufficient unless that present is in tune with, unless that present, uh, unless that presence is in prosecution of common object, unless that presence is in consonance with common object, तब वो presence can invite punishment for unlawful assembly. तो सुप्रीम कोर्ट ने ये मदन सिंह वाले केस में कहा कि mere presence in unlawful assembly cannot render a person liable unless. अब ये सारे लाइन से आपको कंफ्यूज नहीं होना, मैंने आपको एक्सप्लेन किया, यूट्यूब की अपनी लिमिटेशन है, video लंबी हो जाती है। अगर आपको डाउट है तो ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा, मैं फिर से इसको एक्सप्लेन करूंगा, फिर से बताऊंगा। मुझे मैसेज कीजिए, मुझे कॉल कीजिए। इस सपने को साकार करें। मेरा ऐसा व्यक्तिगत विश्वास है कि लॉ हाईली स्कोरिंग सब्जेक्ट है। हम स्टूडेंट्स लोग ठीक तरीके से लॉजिक, एक्सप्लेनेशन और रीजनिंग दे नहीं पाते, इसलिए अच्छा स्कोरिंग नहीं हो पाता।
अगर हम लोगों ने अपना लॉजिक, रीजनिंग, एक्सप्लेनेशन अच्छे तरीके से दें, अच्छा कंटेंट हो, तो बहुत अच्छा नंबर आएगा। ये ऐसा मैं मानता हूँ और यही एक हमारा छोटा सा प्रयास है इस चैनल के माध्यम से। मैं जो भी पॉसिबल है मेरे एंड पे मैं हर संभव कोशिश कर रहा हूँ। एंड दैट ऑब्जेक्ट इज वन, तो सुप्रीम कोर्ट ये मदन सिंह वाले केस में कि mere presence in unlawful assembly is not sufficient unless object falls of one of the ground set out under section 141। तो ये सेक्शन 141 अब मैंने पढ़ा नहीं है, आप लोग अब आप लोग मेंस देंगे, अब मैं आपको 141 पढ़ाऊँ अच्छा नहीं लगता। 141 बहुत ही सिंपल है, ऐसे लिखे हुए हैं, आप लोग खुद देखिएगा, इसको डाउट हो तो ज़रूर पूछिएगा, मैं बताऊंगा। तो मदन सिंह का केस हो गया। फिर what the common object of the unlawful assembly is at a particular stage of the incident is essentially a question of fact. Question of fact की चूँकि एविडेंस से ही उसको इस्टेब्लिश किया जाएगा, keeping in view the nature of the assembly, कि किस तरह का असेंबली है, आर्म्स कैसा है, किस तरीके का behaviour of members at और near the scene of the incident, तो इससे सारा डिसाइड होगा। अब ये देखिए, in prosecution of common object, तो ये जो वर्ड है has to be strictly construed as equivalent to in order to attain the common object. इसको मैं पीले से अंडरलाइन, अंडरलाइन कर दूं। Must be one which is committed with a view to accomplish the common object. It must be immediately connected with the common object by virtue of nature of the object. When an offense is committed in prosecution of the common object, it would generally be an offense which the members knew was likely to be committed in prosecution of the common object. The words in prosecution of common object do not mean during the prosecution of the common object. Uh, for example, if an unlawful assembly goes with the object of commit, committing theft and a member commits rape, तो theft के दौरान रेप होना, तो ये during course of prosecution of common object हो गया। During the prosecution of common object theft आया, थेफ्ट के दौरान रेप हो गया। और in prosecution of common object theft करने को आए, चाकू लिए हुए थे, उसने विरोध किया विक्टिम ने, विक्टिम को चाकू मार दिया, विक्टिम की डेथ हो गई। मैं एक छोटे, ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है।
और आंसर में इसको ज़रूर एक्सप्लेन करना है। अगर इस तरीके का आप क्वेश्चन को देखिएगा, अगर फुल लेंथ और ये सारी चीज़ें पूछी हुई है तब एक्सप्लेन कीजिएगा। जो चीज़ क्वेश्चन में नहीं पूछा हुआ है वो चीज़ आप एक्सप्लेन करेंगे तो you are just irritating the examiner. आप जज बनने जा रहे हैं, आप UPSC देंगे, एडमिनिस्ट्रेटर बनेंगे, तो नेवर मॉर्गेज और divorce relevancy of your answer in tune with. तो in prosecution of common object की जो common object है उसी के हिसाब से ऑफेंस हुआ। तो in prosecution of common object एक ये स्ट्रिक्ट टर्म में इसका इंटरप्रिटेशन होना चाहिए, ये नैरोअर है और इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि टू बी स्ट्रिक्टली कंस्ट्रूड। तो थेफ्ट करने को आए तो थेफ्ट करने के दौरान विरोध हुआ, चाकू था, लेकिन थेफ्ट करने को आए, कोई महिला है, थेफ्ट को छोड़ के रेप कर दिया, तो common object नहीं था रेप करने का। तो ये पूरा का पूरा transaction during course of prosecution of common object आ जाता है। तो this is what the difference between in prosecution of common object and during the prosecution of common object. यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में ही लिखा है in prosecution of common object and during prosecution of common object. इसको ज़रूर आपको समझना है। आ, मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं और जो लिखा है video को पॉज करके नोट कीजिएगा। मैं तीन चार बार हो गया रिपीट करते हुए, मुझे कोई परेशानी नहीं, मैं तब तक रिपीट करूंगा जब तक आपको अच्छे से समझ में ना आए। अगर फिर भी अगर आपके समझ में नहीं आता है तो आप मुझे ज़रूर फ़ोन करके, टेक्स्ट करके, कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा। एज लॉन्ग जब तक आपके समझ में ना आए तब तक मैं बताता रहूँगा। तो चलिए, चले चोरी करना। तो चोरी करने चले तो लाइकली कंसीक्वेंस, चोरी करेंगे तो विक्टिम विरोध करेगा, विक्टिम विरोध करेगा, चाकू था, गुस्सा आया, हमने चाकू मार दिया, तो ये एरिया फॉल करेगा in prosecution of common object. और during prosecution of common object एक बहुत वाइड चैप्टर है, इसमें जो जो क्राइम हुआ सभी कुछ इंक्लूडेड है। तो आए थे चोरी करने, महिला देखी, नीयत खराब हो गई, उसका रेप कर दिया। तो during prosecution of common object is the wider aspect और in prosecution of common object is narrower object. मैंने इस इलस्ट्रेशन से इसको समझाने की कोशिश किया है और।
द एक्सप्रेशन नो, तो know means higher degree of knowledge, higher degree of probability. इसको भी मैं येलो से अंडरलाइन कर लूँ, ये सब नोट कर लीजिएगा। फ्री फाइट में सेक्शन 149 बिकॉज common object नहीं है। Why? Because no common object. यही इसका लॉजिक, यही इसका रीजनिंग, यही इसका एक्सप्लेनेशन है। फ्री फाइट का कोई common object नहीं है। और इम्पेरर वर्सेज काबिल का केस था, large body belonging to one faction waylaid another body of man belonging to second faction and a fight ensued, in the course of which a member of first faction was wounded and retired to the side of road, taking no further active part in affray. तो जब वो घायल हो गया, रोड पे पड़ गया और कोई पार्टिसिपेशन उसका नहीं रहा एक साइड, तो he ceases to be member of unlawful assembly. तो इसी में कोर्ट ने कहा कि held that the wounded man had ceased to be member of unlawful assembly when he retired wounded and thus cannot be made liable for the subsequent murder under section 149। अब डिफरेंस की बात करते हैं। Common intention rule of evidence है, रूल ऑफ प्रोसीजर है, और ये कोई सेक्शन 34 का कोई पनिशमेंट नहीं है। सेक्शन 34 सब्सटैंटिव ऑफेंस नहीं है, लेकिन common object स्पेसिफिक ऑफेंस है, सब्सटैंटिव ऑफेंस है। 144 में being member of unlawful assembly that itself is punishable. Common intention में previous meeting of mind is necessary. कल का video देखिएगा, आज का video Part 3 है, वो सभी video देखिएगा, बेहतर समझ समझेंगे इसको। और इसमें common object में previous meeting of mind necessary नहीं है। इसमें पार्टिसिपेशन और ओवर्ट एक्ट जो है नेसेसरी है कॉमन इंटेंशन में। क्राइम में पार्टिसिपेशन होना चाहिए, ओवर्ट एक्ट मतलब कुछ ना कुछ आपका योगदान होना चाहिए क्राइम में। और इसमें common object में पार्टिसिपेशन का कोई जरूरत नहीं है, mere presence in unlawful assembly is punishable. Overt act in crime is not necessary common object के अंतर्गत। ये टू और मोर सेक्शन 34 में, ये मिनिमम 5 और मोर, ये लेस वाइडर है, ये मोर वाइडर है। तो ये सब कुछ डिफरेंसेज हो गए। अब आ जाते हैं आज के क्वेश्चन पे। कहाँ गया आज का क्वेश्चन? ये रहा। तो देखिए, पांच लोगों ने मिल के क्राइम किया, तो ग्रुप में आप में से कुछ बच्चों के सही जवाब भी आए हैं। तो दो भाग गए, लेकिन at the time when crime was committed, तो इसलिए 149 लगा है और इसलिए ये गुड है। आ, ये आ, ये पहला ऑप्शन बिकॉज बैड कि फाइव और मोर। अरे भैया ट्रायल के समय कितने हैं वो इमेटेरियल है, क्राइम कितने लोगों ने किया डैट इज मटेरियल। तो फैक्ट में दिया हुआ कि पांच आदमियों ने मिलके क्राइम किया, ये सभी के सभी डेडली वेपन से आर्म है, 144 आपका बन जाएगा। सारे के सारे मेंबर हैं अनलॉफुल असेंबली के, फोर्सिबली इंटर करते हैं एक्स के घर में, तो ये आपका 449 हाउस ट्रेसपास का और 452 भी लग जाएगा, जो हमने पूछा कि और क्या क्या सेक्शन लग सकते हैं इसमें। 143, 144, 149 लगेगा। और ये कल्प्रिट ए एंड बी जो है उनके फरार होने से कोई अंतर नहीं पड़ता, ये तीन लोग भी उस अनलॉफुल असेंबली के मेंबर हैं, तो इन तीन लोगों को भी सज़ा मिलेगी। और, और ये सी जो कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, ये मेंस का क्वेश्चन है अनलॉफुल असेंबली का, ये पाँच मार्क का आपका क्वेश्चन है कि और क्या क्या सेक्शन लग सकते हैं, तो और सेक्शन जो जो लगेंगे वो यहाँ पे लिख दिया गया है। इन सेक्शंस को अपने बेयर एक्ट से देखिएगा। 143 punishment for unlawful assembly, 144 joining unlawful assembly with deadly arms, ये डेडली आर्म्स दिया हुआ है, डेडली वेपन्स आपका 149 तो ठीक ही है, 302 मर्डर हुआ ही है, 449 हाउस ट्रेसपास और 452 उसका है। इंटरव्यू में पूछा गया 34 149, तो इंटरव्यू में आप जितना शॉर्ट बोलेंगे, ज़्यादा बोलेंगे तो आपसे ज़्यादा सवाल होंगे, तो जितना शॉर्ट स्पेसिफिक आप सीधे बोलिए कि वो रूल ऑफ एविडेंस है और कोई सब्सटैंटिव ऑफेंस नहीं क्रिएट करता 34। ये पार्टिसिपेशन, ये mere membership of unlawful assembly is punishable और ये सब्सटैंटिव ऑफेंस है। 34 में previous meeting of mind and participation is ज़रूरी है। 149 में प्रीवियस मीटिंग ऑफ माइंड और पार्टिसिपेशन और overt act is not necessary. ये इतना सारा कंटेंट आपके पास दिया हुआ है, इसको आप एक दो लाइन में कोशिश कीजिए। तो मेन कंटेंट जो इंटरव्यू के पर्पस है, आप बोलिए एक, ये आपके दो मेन कंटेंट होगा for the purposes of interview. तो अब ये सब तो बच्चों वाला है कि भाई 34 में लिखा हुआ दो होंगे, पाँच होंगे। हाँ, ये आप ओपनिंग में बोल सकते हैं इंटरव्यू में कि ये लेस वाइडर है 34, ये मोर वाइडर है। तो ये दो तीन चीज़ें इंटरव्यू में, इंटरव्यू में ज़्यादा नहीं बोलना है। Interview is not test of your talent और interview is not test of, interview में आप ज़्यादा बोलेंगे तो ज़्यादा सवाल होंगे, आप फ्रेशर हैं, उन सवालों को आपको पता ही है आपका इंटरव्यू कौन लेगा। तो जो जब आप ज़्यादा बोलेंगे तो ज़्यादा बोलना।
अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा बोलेंगे तो उससे जो लोग आपका इंटरव्यू ले रहे हैं एक ह्यूमन इरिटेशन हो सकता है। आपको कम भी नहीं बोलना है, ज़्यादा भी नहीं बोलना है। दाल में जो नमक की क्वांटिटी है, दाल में नमक ज़्यादा पड़ गया तो भी बेकार, कम है तो भी बेकार। तो आपका एक बैलेंस अप्रोच रखना और उसी हिसाब से बोलना है। और हमारा ये प्रयास है, मैं आप सभी लॉ स्टूडेंट से अंत में अपील करूँगा कि आप लोग UPSC भी दें, जुडिशरी और ये बाकी चीज़ें तो आप दे ही रहे हैं, जहाँ भी सिलेक्शन हो वो ज्वाइन कर लीजिए और थोड़ा सहयोग कीजिए आप लोग। अब इस टॉपिक पे मैंने video बनाया, इस टॉपिक के कंटेंट को देखिए, एक्सप्लेनेशन को देखिए, कुछ कमी रह गई हो तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं आने वाले video में उन कमियों को दूर करने का प्रयास करूंगा। हम सभी लोग मिलकर यूट्यूब पे, शायद मुझे किसी ने बताया कि ये हम लोगों का जो चैनल है मेंस के लिए कमिटेड, ये पहला चैनल है और कोई चैनल नहीं है। तो चलिए, अब जो भी है हम लोगों ने शुरू कर दिया मेंस के लिए। आपको हर रोज़ एक क्वेश्चन मेंस का मिल रहा है। अगर आप CLC के ग्रुप में है तो आप खुद सोचिए कि छः महीने बाद हर रोज़ अगर आपको एक क्वेश्चन मिल रहा है तो आज से छः महीने बाद आपकी क्या पोजीशन होगी। और ये video देख के पॉइंट को नोट डाउन करके आप लोग अपना हैंडमेड नोट्स बनाते चलिए, उससे बहुत फ़ायदा होगा आपको। और अंत में video अच्छी लगे तो <laughs> लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हर आने वाली video का अपडेट आपको मिलता रहे, कोई video मिस ना हो। तो मिलते हैं कल किसी और टॉपिक के साथ। See you tomorrow. Thank you very much. Good night.